मुद्दा तो डेवलपमेंट होगा
कि युवाओं को भी मौका मिलना चाहिए।
पैदा लिए हैं तब से मेन मुद्दा भोलानाथ पुल है।
अजय मंडल है वो तो लॉकडाउन में एक बार भी दिखाई ही नहीं पड़े।
बिहार की राजनीति से बहुत ही मतलब निराश हूँ, चाहे वो पक्ष हो या विपक्ष हो।
नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। वैश्विक महामारी कोरोना से पूरी दुनिया त्रस्त है। भारत में भी कोरोना के मामले, संक्रमण के मामले लाखों में है और खासकर बिहार में भी स्थिति गंभीर बनी हुई है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि बात चिकित्सा व्यवस्था की हो, लेकिन बात जो है राजनीति की शुरू हो गई है। बिहार में विधानसभा चुनाव होने हैं, इसको लेकर सत्ता पक्ष जहां अपनी उपलब्धियां गिनाने में लगे हैं, तो वहीं विपक्ष जो है सवाल पूछने में लगे हैं। बात अगर bhagalpur की करें तो यहां से बरसों से जो एक मुद्दा बना रहा है भोलानाथ पुल, हवाई जहाज और जाम की समस्या, क्या इस बार bhagalpur की जनता इन्हीं मुद्दों पर चुनाव करेगी या प्रत्याशी चुनेगी? यहाँ पर कुछ bhagalpur के युवा हैं, इनसे हम बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार जो है विधानसभा के चुनाव में क्या मुद्दा रहेगा और कैसे प्रत्याशियों को चुनेंगे। सर, क्या नाम हुआ आपका?
सिंटू कुमार नाम हुआ मेरा।
सर, जैसा कि bhagalpur में विधानसभा चुनाव, हालांकि इसकी घोषणा नहीं की गई है कि कब होगी, लेकिन अगर विधानसभा चुनाव होते हैं तो इसमें मुद्दा जो है आपका क्या रहेगा कि वही भोलानाथ पुल या जाम की समस्या या फिर कुछ और?
देखिए देखिए मुद्दा तो डेवलपमेंट होगा और यहाँ जो भी जाम का समस्या है, चाहे यहाँ पार्किंग का सुविधा नहीं है और जहाँ कंजस्टेड है, और भोलानाथ पुल का भी आप इशू देख रहे हैं कितना बड़ा और कितनी नली है जो पानी ज़्यादा ओवरफ्लो होता है, लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम से फेस करना पड़ता है। तो ये डेवलपमेंट बहुत बड़ा मुद्दा है और ये नहीं हुआ पाँच साल में। तो हम लोग का है कि ऐसे प्रत्याशी को हम लोग सिलेक्शन करेंगे जो डेवलपमेंट का ज़्यादा फोकस हो, ट्रैफिक का सुविधा और पार्किंग का सुविधा बनाए और शहर को क्लीन बनाए, ताकि यह स्मार्ट सिटी है। स्मार्ट सिटी के नाम पर अभी तक कुछ नहीं हुआ है यहाँ। तो ये मेरा अपना व्यू है।
जी, कुछ और लोग हैं, क्या रहेगा इस बार की वर्तमान में जो नगर विधायक हैं इनकी कार्यशैली से आप संतुष्ट हैं या फिर मुद्दा जो रहेगा आपका कि जाम की समस्या, हवाई जहाज, हवाई सेवा या तो फिर भोलानाथ पुल, यही मुद्दा रहा है बरसों से bhagalpur का, क्या इस बार भी यही रहेगा?
देखिए, मुझे लगता है कि वादा करना और निभाना दोनों अलग अलग चीज़ है। अक्सर जब वोट की बात आती है तो बहुत सारे नेता ऐसे होते हैं जो बढ़ चढ़कर अपनी बातों को रखते हैं कि हम विकास की बात करेंगे, हम शिक्षा की बात करेंगे, हम सुरक्षा की बात करेंगे, लेकिन धरातल लेवल पर जब देखा जाए तो मुझे नहीं लगता है कि इन सारी चीज़ों को वो करने में सक्षम होते हैं। और रहा सवाल कि जो स्थानीय अभी यहाँ के विधायक हैं, हम लोगों ने तो नहीं देखा है कि उन्हें कभी काम करते हुए, चाहे वो हमारे सांसद महोदय क्यों नहीं हो। इस कोरोना जैसे भयानक महामारी के दौरान भी उन लोगों का चेहरा अभी तक सामने नहीं आया है। तो हमें लगता है कि हम समस्त लोगों के लिए एक चिंता का विषय है।
क्या लगता है इस बार जो है आपको ऐसा लगता है कि bhagalpur में ऐसा कोई प्रत्याशी जिसके हाथों में इस बार की कमान सौंपी जाए तो ये सब चीज़ें जो आपने अभी कहा ये चीज़ें उपलब्ध करा सकते हैं, या फिर वो विकास की राह पर bhagalpur को ले जा सकता है या सकती हैं?
मुझे लगता है कि जो हमारे यहाँ का स्थानीय हालात है, यहाँ धर्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए, यहाँ राजनीति का धर्म होना चाहिए। और हमें लगता है कि युवाओं को भी मौका मिलना चाहिए ताकि वो राजनीति में आकर बढ़ चढ़कर हिस्सा लें।
ये बहुत अच्छी बात कही आपने कि युवाओं को भी मौका मिलना चाहिए, क्योंकि राजनीति में युवाओं की भी भागीदारी बहुत ही ज़रूरी है। और भी कुछ लोग हैं। सर, क्या लगता है इस बार bhagalpur का जो चुनाव, विधानसभा चुनाव, हालांकि इसकी घोषणा अभी तक नहीं की गई है लेकिन चुनाव तो होंगे, तो मुद्दा क्या रहेगा?
मुद्दा यहाँ स्मार्ट सिटी के योजना पे काफ़ी योजना आया है, लेकिन अभी तक धरातल पे आया नहीं है। इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल किया जा रहा है सिर्फ सिर्फ अपना पेट भरने के लिए। मेन मुद्दा परसों से क्या कितना, जब से हम लोग पैदा लिए हैं तब से मेन मुद्दा भोलानाथ पुल है, लेकिन आज तक वो नहीं है। हम लालू चक क्षेत्र में रहते हैं, सबसे ज़्यादा वही प्रॉब्लम है। ट्रैफिक व्यवस्था इतना चरमराया हुआ, विधायक हो या सांसद हो, दि, दिखने तो मिलते ही नहीं, चाहे वो अजीत शर्मा हो या सांसद साहब अजय, लेकिन कहीं नहीं दिखते हैं। कोई ऐसा व्यवस्था bhagalpur में नहीं दिखता है कि कुछ विकास के नाम पे कुछ हुआ हो। बस वही कूड़ा, वही ट्रैफिक, वही जानवर रोड पे, उस तरह की व्यवस्था कुछ भी नहीं है। और इस इस बार जो है कुछ युवाओं को आगे आना चाहिए और युवा कुछ कर सकते हैं। अब कुछ होना चाहिए कि सिक्सटी सिक्सटी फाइव के प्लस में रिटायरमेंट तो थोड़ा ज़रूरी हो गया है इन लोगों का, तो आगे ऐसा उम्मीद है कि युवा आना चाहिए।
जी, तो ये सब युवा हैं और इनकी जो मांग है कि युवाओं के हाथ में कमान सौंपी जाए। कुछ और लोग हैं। सर, क्या लगता है कि इस बार का जो चुनाव है और मुद्दा इसमें क्या वही पुराना मुद्दा रहेगा या फिर कुछ और नया मुद्दा रहेगा इस बार?
सर मुद्दा जो जाम का वो हम स्टूडेंट के लिए बड़ा थी जरूर।
जाम का मुद्दा सर बरसों से bhagalpur में जाम, भोलानाथ पुल, हवाई अड्डा, ये सारा जो है मुद्दा बरसों से रहा है, लेकिन अभी तक ये मुद्दा मुद्दा ही रहा है। कोई भी जनप्रतिनिधि इस मुद्दे को कभी जो है इस समस्या का हल नहीं निकाल पाए हैं। तो क्या लगता है आपको इस बार मुद्दा बदलेगा या फिर वही मुद्दा पर आप वोट करेंगे?
मुद्दा तो देखिए बदलना चाहिए, लेकिन हर बार जो है सरकार है वो यही यही मुद्दा पे लड़ती है कि जाम वगैरह। भोलानाथ पुल एक बड़ा समस्या है यहाँ का।
बात रही अजीत शर्मा की, वो तो दो तीन साल पहले एक समारोह था, उन्होंने बोला था कि भोलानाथ पुल का टेंडर पास हो गया है, लेकिन दो दो तीन साल क्या, यहाँ पाँच साल बीत गया और उस पर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। और हमें <clears throat> विश्वास है कि जैसे अभी चुनाव है तो वो युवाओं को मौका मिलना चाहिए।
सर, क्या लगता है इस बार किनके हाथों में कमान सौंपी जाए bhagalpur की जो ये जो समस्याएं बरसों से चली आ रही है ये खत्म हो जाए?
समस्या देखिए, पहला समस्या है कि भोलानाथ पुल। भोलानाथ पुल में अगर थोड़ा सा बारिश हो जाती है तो पानी का जमा हो जाता है, पब्लिक को आने जाने में दिक्कत होता है, हम लोग को भी दिक्कत होता है। ऐसा कि जहाँ कि हम लोग ऑफिस के लिए निकलते हैं, जहाँ जाने के लिए पाँच मिनट का रास्ता, वहाँ एक घंटा लगता है जाने में। दूसरी बात है कि bhagalpur में जो जाम का समस्या है वो बहुत बड़ा समस्या है।
तो मुद्दा यही रहेगा, मुद्दा यही रहेगा।
हाँ हाँ।
तो वही है सर, क्या लगता है कि क्या मुद्दा होना चाहिए? जो बरसों से मुद्दा चली आ रही है, भोलानाथ पुल की समस्या या फिर हवाई सेवा या फिर जाम की समस्या, तो क्या लगता है कि मुद्दा वही रहेगा या फिर मुद्दा बदलेगा इस बार?
देखिए, हमारे bhagalpur ज़िला में समस्याएं तो बहुत सी हैं और क्षेत्र वाइज हम गिना नहीं सकते हैं कि सिर्फ भोलानाथ एक समस्या है या जाम एक समस्या है, ये तो बरसों से चला आ रहा है। बहुत से हमारे सांसद प्रतिनिधि, राज्यसभा सांसद या लोकसभा सांसद या कहने का मतलब विधायक साहब बहुत से हैं, उसमें नगर निगम का भी इसमें भागीदारी है, सभी लोग इन्वॉल्व हैं। ऐसा नहीं है कि एक पर हम किन्हीं को आरोपित कर सकते हैं, सभी की समान भागीदारी है, जिसके कारण ये समस्याएं से लोग निपट रहे हैं। और रही बात, हर एक वर्ष हर एक चुनाव के साल में ये मुद्दाएं दोहराई जाती है कि भोलानाथ को हम दुरुस्त करेंगे, जाम की समस्याओं को दुरुस्त करेंगे, एजुकेशन को बेटर हब बनाएंगे bhagalpur को, लेकिन वो समस्याएं एकदम बरकरार रहती है साल दर साल दर साल। लेकिन इस बार हमारा सम, मेन मोटिव रहना चाहिए कि इस बार कुछ नया लाना चाहिए, युवाओं को कुछ हाथ में बागडोर देनी चाहिए ताकि कुछ आशा उससे किया जा सकता है।
तो ज़्यादातर युवाओं का यही कहना है कि युवाओं को मौका मिलना चाहिए, क्योंकि उनके उनसे बहुत सारी अपेक्षाएं हैं इनकी और युवा भी हैं। सर, क्या लगता है इस बार कि मुद्दा बदलेगा या फिर मुद्दा वही रहेगा?
मुझे नहीं लगता कि ये मुद्दा बदलेगा। जैसे कि आप लोग जान रहे हैं अभी बारिश का मौसम है, फिर बारिश आएगी, एक बारिश होती है भोलानाथ पुल जाम, बारह नंबर गुमटी जाम, पूरा नाली पूरा भर के रोड पे आ जाता है, बच्चे लोग स्कूल जाने में बहुत तकलीफ होती है। मुझे नहीं लगता कि मुद्दा ये चेंज होगा, लगता है हमको चलते रहे जब तक भोलानाथ पुल का वो निराला नहीं होगा तो चलता ही रहेगा, नहीं लगता कि मुझे।
क्या लगता है सर कि इस अभी जो वर्तमान की राजनीति है, हमारे सूबे की राजनीति है, पक्ष जो है अपनी उपलब्धियां गिना रहे हैं, विपक्ष जो है वो सवाल करने में लगे हैं, क्या लगता है ये समय सही है, खासकर कोरोना जैसे वैश्विक महामारी के समय में इस तरह की राजनीति और सवाल करना?
इस समय bhagalpur की राजनीति ऐसी हो गई है कि एक दूसरे को लोग गिराने के लिए अपना नाम ऊंचा कर रहे हैं। कुछ छोटा मोटा भी कुछ करते हैं तो सोशल मीडिया का बहुत सपोर्ट लेते हैं उन लोग, लेकिन पर्सनल मैन टू मैन संपर्क बहुत कम होता है उन लोग का।
लेकिन उसको जाना चाहिए गरीब तबके।
यानी कि जमीनी स्तर पे नहीं जुड़ पाते हैं,
ज़मीनी स्तर पे बहुत कम लोग जुड़ पाते हैं,
हवा हवाई काम सोशल मीडिया।
हवाई हवाई पूरा काम होती है यहाँ। लेकिन यहाँ के लोगों में आदमी को जानना चाहिए, मुद्दा वही रहेंगे पहले जैसे ही जो थे, लेकिन लोग नए रहेंगे। जैसे पॉलिटिक्स
आपके आपके ख्याल से कैसे प्रत्याशी को इस बार आना चाहिए मैदान में, कैसे प्रत्याशी को चुनेंगे? कोई नाम
ऐसे ऐसे प्रत्याशियों को दीजिए, दे हम लोग bhagalpur डोल को डोर चलाए।
शहर में कोई नजर आ रहे हैं आपको? शहर में कोई प्रत्याशी
शहर में ऐसी पार्टी की कोई होगी तो अभी तो बेटर हमको कोई नज़र नहीं आ रही।
नहीं यार, बेटर नजर नहीं यार। सर क्या लगता है कि वर्तमान में हमारे देश के सॉरी राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं वो अपनी उपलब्धियां गिनाने में लगे हुए हैं, विपक्ष जो है वो उनसे सवाल करने में लगे हैं, लेकिन ये सही मौका नहीं है सर, ऐसा हमें लगता है। आपको क्या लगता है कोरोना जैसे महामारी में?
देखिए, मैं बिहार की राजनीति से बहुत ही मतलब निराश हूँ, चाहे वो पक्ष हो या विपक्ष हो।
जी
और ये गंदी राजनीति हो रही है यहाँ, और इसमें आम जनता हम जैसे पिस रहे हैं, और ल, और लगता है कि अभी आने वाले कुछ वर्षों तक चलेगा ऐसा ही।
सर, bhagalpur की बात करें तो bhagalpur में जो है ऐसा प्रत्याशी जो आपको लगे कि नहीं इनके हाथों में बागडोर सौंपी जाए तो खैर bhagalpur का जो है विकास की जो रफ्तार है सर वो गति पकड़ जाए, तेज हो जाए।
मेरी नज़र में अभी ऐसा कोई नहीं है।
सर नगर विधायक और सांसद अजय मंडल के बारे में कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, अजय मंडल को मैंने चुनाव के समय ही देखा था और उसके बाद से मैंने कहीं देखा नहीं है। और बाकी भी जो प्रत्याशी हैं अभी देखना पड़ेगा, टाइम लगेगा, अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी है। और मैं यहाँ की राजनीति से काफ़ी निराश हूँ।
बिल्कुल सर, क्या लगता है कि इस बार का मुद्दा जो है वो बदलना चाहिए या फिर मुद्दा वही रहना चाहिए?
मुद्दा बदलने पे हम लोग जो हम लोग सोच सकते हैं, क्या हम लोग मेन मुद्दा हम लोग का, हम लोग स्टूडेंट हैं, हम लोग सोच रहे हैं क्या कि हम लोग का यूनिवर्सिटी में काम बहुत ही स्लो चल रहा है। जहाँ तीन साल में सारा जगह डिग्री मिल जाता है, बट यहाँ बहुत लेट हो जाता है, चार साल पाँच साल लग जाता है। हम लोग ये ये चीज़ पे भी गौर करना चाहिए सरकार।
ये आवाज़ उठाने वाला भी होना चाहिए। आपको लगता है कि bhagalpur शहर में जो है कोई प्रत्याशी ऐसा जिनके हाथों में बागडोर सौंपी जाए तो विकास की रफ्तार तेज हो जाएगी?
मेरे नज़र में तो अभी ऐसा कोई नहीं।
तो तकरीबन जो भी हैं युवा हैं, तो इनको इनका कहना है कि युवाओं के हाथ में बागडोर सौंपी जाए और कुछ लोग हैं जो कि बिहार की राजनीति से ही नाराज़ हैं। तो बहरहाल हमारे साथ ये युवा थे bhagalpur के और इनका जो मुद्दा था उस मुद्दे पर मैंने बात किया, चर्चा किया। अगली बार फिर हम अगर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ। अगर आपका भी कोई सवाल हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर हमें कमेंट कीजिए, हम आपके सवाल को अगली अगली बार जब भी आएंगे साक्षात्कार साक्षात्कार के लिए तो आपके सवाल को हम रखेंगे।